विश्व में ऐसा कोई देश नहीं होगा जहां भारत के लोग ना रहते हो। लगभग ऐसा कमी देश होगा जहां भारत के लोग ना पहुंचे हों और ना रहते हो। मेरे कहने का मतलब यह है कि भारत एक ऐसा देश है जिसके नागरिक इस दुनिया के प्रत्येक कोने में मौजूद है। इसी प्रकार आज अमेरिका का दावेदार यानी कि दरोंदर कहीं ना कहीं भारत के ऊपर टिका हुआ है। वह कैसे आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, इसलिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें ताकि आपको अमेरिका चुनाव से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी मिल सके। दोस्तों, अमेरिका में दो प्रकार की वोट होती है, एक वोट, दूसरी पैसे वाली वोट। जो यह दूसरी पैसे वाली वोट है ना, यह आपको सबसे ज्यादा चाहिए होती है, क्योंकि अमेरिकी इलेक्शंस में पैसा खुलकर खर्च किया जाता है, कोई रोक टोक नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा खर्च कर सकते हैं। भारत जैसे कोई लिमिट नहीं है, लेकिन पैसा आपको जुटाना होता है आम जनता से, और जो रजिस्टर्ड कंपनियां हैं उनके जरिए। इसके अलावा कुछ सुपर पैक होते हैं, यानी कि अमेरिका के तमाम अमीर लोग पैसा इकट्ठा करके इन सुपर पैक को देते हैं और यह सुपर पैक फिर अपने हिसाब से कैंडिडेट को पैसा बांटते हैं और यह पैसे से ही चुनाव जीता जाता है। जैसे कि अमेरिका का एक राज्य है पेंसिल्वेनिया, बीस सीटें हैं यहां पर, और इस बीस सीटों के लिए हर रोज कई मिलियन डॉलर खर्च कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप और उधर से कमला हैरिस भी। लेकिन यह पैसा आ कहां से रहा है? ज्यादातर आता है अमीर वोट से, यानी कि अमेरिका के अमीर लोग। और इसमें जो हिंदू आबादी है वो तो सबसे अहम है, क्योंकि दो हज़ार पंद्रह तक करीबन सत्रह लाख भारतीय रहते थे अमेरिका के अंदर, लेकिन पिछले नौ सालों में यह आबादी दुगने से बढ़ चुकी है, करीबन पैंतीस लाख पर पहुंच चुकी है। इससे आप अंदाज लगाइए कि हिंदू पॉपुलेशन कितनी बड़ी है अमेरिका के अंदर। और इतना ही नहीं, बड़ी तो है ही, साथ ही सबसे तेजी से बढ़ने वाली भी है। और उससे भी अहम बात कि जो हिंदू आबादी है वह सबसे अमीर भी है, खूब पैसा कमाती है। अमेरिका के टॉप जो पोजीशंस हैं वहां पर हिंदू बैठे मिलेंगे। और इतना ही नहीं, जो इनके टॉप एग्जीक्यूटिव्स होते हैं कंपनीज के अंदर, टॉप जो पोजीशंस होती हैं, हर जगह आपको भारतीय मूल के या फिर हिंदू बैठे मिलेंगे। और इसीलिए हिंदुओं का वोट तो अहम है ही, हिंदुओं को अपने साथ रखना भी उतना ही अहम है, क्योंकि यह पैसा भी आपको भरपूर देते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए। यही कारण है कि चाहे डेमोक्रेटिक पार्टी हो, रिपब्लिकन हो, चाहे जो Biden हो या फिर डोनाल्ड ट्रंप हो, सबकी निगाह रही है पिछले कई दशकों के इलेक्शंस में कि या तो यहूदी वोट अपने पक्ष में कर लो या फिर अमीर हिंदू, क्योंकि जो भी आपके पक्ष में आ गया वोट तो लाएगा ही लाएगा, साथ ही अरबों रुपए भी आपको देगा, आपका इलेक्शन बहुत ही स्मूथ हो जाएगा। यही कारण है कि आपने देखा होगा कि जो हिंदू पॉपुलेशन है वह अमूमन अभी तक जो Biden की पार्टी डेमोक्रेटिक के साथ रहता आया है, उन्हें डोनेशन भी करता आया है।
लेकिन इस बार के चुनाव में यह बदला है। हिंदू वोट और पैसा इस बार गया है डोनाल्ड ट्रंप के साथ। जी हां, बहुत ही बड़े लेवल पर हिंदू वोट शिफ्ट हुआ है डोनाल्ड ट्रंप के पक्ष में। और इसी वजह से आप देखिए डोनाल्ड ट्रंप के जो यहां पर बयान है ना, वो इतने ज्यादा प्रो हिंदू हैं जो अब से पहले किसी भी रिपब्लिकन पार्टी के लीडर के नहीं थे। जी हां, डोनाल्ड ट्रंप से पहले रिपब्लिकन पार्टी के ज्यादातर नेता फोकस करते थे सिर्फ व्हाइट वोट पर। इनका मानना था कि कि व्हाइट वोट पर फोकस करेंगे तो इलेक्शन जीतेंगे, और इसी कारण से यह दो हज़ार आठ से सोलह के बीच में सारे इलेक्शन हारे। लेकिन दो हज़ार सोलह में डोनाल्ड ट्रंप ने हिंदू वोट पर फोकस किया और तेजी से इन्हें अपने पक्ष में लाना शुरू किया, और इसका परिणाम है कि दो हज़ार चौबीस में इन्हें भरपूर चंदा भी मिला है और साथ ही हिंदुओं का वोट। और यही कारण है, आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, बांग्लादेश में हो रहे हिंदुओं के नरसंहार पर डोनाल्ड ट्रंप ने जबरदस्त भाषण देने शुरू कर दिए हैं और पर बयान जारी किए हैं, जिसमें कहा है कि जो Biden और कमला हैरिस ने हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार को ना सिर्फ यहां पर मानने से इनकार कर दिया, बल्कि कई महीनों तक एक बयान भी जारी नहीं किया। और मैं अगर सत्ता में आऊंगा तो हिंदुओं की सेफ्टी इंश्योर करूंगा, ना सिर्फ बांग्लादेश में बल्कि दुनिया भर में। और साथ ही जो भारतीय रहते हैं अमेरिका में, उनके इंटरेस्ट का भी ध्यान रखा जाएगा। और यह एक बहुत ज्यादा बड़ी स्टेटमेंट है जिसने कमला हैरिस की चूहे हिलाकर रख दी हैं। ऐसा इसलिए कि कमला हैरिस को लग रहा था कि उनकी जड़ें जुड़ी हुई हैं हिंदू समाज से, इसीलिए हिंदू तो उन्हें वोट करेगा ही। इसीलिए उन्होंने क्या किया कि अपने आप को हिंदू ना दिखाकर ब्लैक ज्यादा दिखाया, ताकि जो ब्लैक वोटर्स हैं वो ज्यादा उन्हें वोट दें। उन्हें लग रहा था कि हिंदू वोट कहीं नहीं जाने वाला, उन्हीं के पास रहेगा। ब्लैक अपनी आइडेंटिटी दिखाओ और ज्यादा से ज्यादा अफ्रीकन अमेरिकन्स के वोट लो। लेकिन फिलहाल उनकी ये स्ट्रेटजी उल्टी पड़ती दिख रही रही है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जबरदस्त तरीके से हिंदू कार्ड खेल रहे हैं अमेरिका के अंदर, और हिंदुओं की सेफ्टी पर लगातार बयान देकर पूरी कम्युनिटी को इन्फ्लुएंस करके अपने पाले में ला रहे हैं। और ट्रंप के जो कैंपेन मैनेजर हैं, उनका मानना है कि ट्रंप इस बार साठ से लेकर पैंसठ फीसद हिंदुओं का वोट ले जा सकते हैं, जो कि कमला हैरिस के लिए एक बड़ी हार होगी, क्योंकि जो हिंदू समाज है वह अमेरिका के किसी एक राज्य में नहीं रहता, कम से कम पच्चीस से तीस राज्यों में फैल हुआ है। और जितना ज्यादा यह क्लोज इलेक्शन है, उसे देखते हुए कई राज्यों में जो हिंदुओं की लाखों वोट हैं, वह चुनाव का पासा ही पलटकर रख सकती है। यही कारण है कि कमला हैरिस ने हिंदुओं को इग्नोर करके अपने पैरों पर कुल्हाड़ी जबरदस्त तरीके से मारी है।
हालांकि दो दिनों के बाद वोटिंग है और उसके कुछ ही घंटों के बाद पता चल जाएगा कि हिंदुओं का वोट किस पाले में गए, और यह जाहिर सी बात है, हिंदुओं को जिस भी पहले में गिरेगा वह पल अवश्य जीत जाएगा, यानी कि ट्रंप हो या कमला हैरिस, इन दोनों में से जिस भी पक्ष में हिंदुओं का वोट जाएगा उस पक्ष को अमेरिका चुनाव जीतने से कोई नहीं रोक सकता। और इसलिए यहां से यह देखा जा रहा है कि अमेरिका के चुनाव में भारत की काफी अहम भागीदारी होने वाली है और कहीं ना कहीं कमला हैरिस की वोटिंग परसेंटेज कम होने वाली है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसी बात कह दी है जो कि हिंदुओं के सपोर्ट में अपने पक्ष को रख दिया है। यानी उनका कहना है कि यदि वह सत्ता में आते हैं तो हिंदुओं के लिए विशेष प्लान और नियम बनाएंगे। इसके तहत वह अमेरिका में पूर्ण रूप से पुनर्वासी का प्रमाण भी हिंदुओं को देंगे और यह प्लान उनका कहीं ना कहीं सक्सेस होता हुआ नजर आ रहा है। जब से डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी मुहिम में इस बात का दावा किया है कि वह प्रत्येक हिंदुओं का रक्षा करेंगे तथा अमेरिका में उपस्थित प्रत्येक वुमेन का रक्षा, वह उन्हें पचास प्रतिशत जगह पर कार्य करने की अनुमति भी देंगे, यानी कि पचास प्रतिशत रिजर्वेशन वुमेन समिति को देंगे, जिसके कारण ट्रंप की दावेदारी व भागीदारी काफी ज्यादा बढ़ती हुई देखी जा रही है। और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि ट्रंप कहीं ना कहीं कमला हैरिस के ऊपर हावी हो जाएंगे, यानी कि ट्रंप की ओर वोटिंग काफी भारी मात्रा में गिरने को मिलेगा, जो कहीं ना कहीं भारत व अन्य देशों के लिए काफी अच्छी बात होगी, स्पेशली इंडिया के लिए, क्योंकि भारत के सभी रणनीति वह प्लेन के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप कभी भी नजरअंदाज नहीं करते हैं। वह हमेशा भारत के प्लान ऑफ डील करने में आगे रहते हैं, जो कि Biden में काफी कम नजर आ रहा था। वह भारत को इग्नोर करते हुए चल रहे थे, जबकि डोनाल्ड ट्रंप में ऐसी खूबी नहीं थी। वह भारत को रिस्पेक्ट की नजर से देखते थे और उन्हें पता था कि भारत एक दिन मजबूत अर्थव्यवस्था के रूप में खड़ा हो जाएगा। और आज वह दिन आ गया है जब भारत का वर्चस्व पूरी दुनिया में लहरा रहा है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नमस्कार।